बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे आलू के बहुत ही क्रिस्पी से पकौड़े जो 10 से 12 मिनट में आसानी से बनके तैयार हो जाएंगे और आप इसे Ramzan में भी बना सकते हैं। बहुत लाइट वेट होते हैं। आप टी टाइम में स्नैक के हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक बड़े साइज़ का आलू ले लिया है। इसको हमने छील लिया है। इसका जो छिलका है निकालने के बाद हमने इसको पानी में रख दिया था ताकि ये काले ना पड़े। इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। हम इसे दो भाग में बीच से पहले कट कर लेंगे ताकि स्लाइसेस जो है ना वो काटने में आसानी हो। आप ज़्यादा आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने हिसाब से और आपको इसी तरीके के पतले पतले स्लाइसेस जो है वो कट कर देने हैं ताकि ये अच्छी तरीके से पक जाए और पकने में भी आसानी हो। आप इसको छुरी से मदद से काट सकते हैं, नहीं तो आपके पास अगर कटर है तो आप उससे भी इसको कट कर सकते हैं, पर कटर से ये बहुत ज़्यादा मोटे कट जाते हैं, इसीलिए हमने यहाँ पे छुरी का इस्तेमाल किया है। इससे बहुत पतले पतले स्लाइसेस कटते हैं और बहुत आसानी से ये कट जाते हैं। चलिए हमने यहाँ पे सारे स्लाइसेस को कट कर लिया है। अब इसको हम पानी में फिर से क्लीन कर लेंगे। यहाँ पे एक से दो पानी में हमें इसको क्लीन कर लेना है। इसके बाद हम छन्नी में इसको छान लेंगे ताकि जो इसका एक्सेस पानी है ना वो अच्छी तरीके से निकल जाए। ये पकौड़े बहुत ही सिंपल है दोस्तों, आप चाहे तो इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और टी टाइम पे स्नैक के हिसाब से आप इसको बहुत सिंपली बहुत जल्दी से बना के तैयार कर सकते हैं। अगर घर पे कोई गेस्ट आया हो और कुछ स्नैक्स समझ में ना आ रहा हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं ज़रूर। बहुत टेस्टी बनते हैं और क्रिस्पी भी बनते हैं। हम यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल ट्राई किए हैं। आप इस तरीके के पकौड़े घर में बनाते ही होंगे, पर हमने आज कुछ अलग तरीके से ट्राई किया है। आप इसको इस तरीके से एक बार बना के ज़रूर देख सकते हैं। आप देख सकते हैं इसके स्लाइसेस कितने पतले हैं। आप इसको हम सजेस्ट करेंगे कि आप इसको छुरी से ही कट करें। इसके बाद हमने यहाँ पे एक किचन टॉवल ले लिया है और इसके ऊपर हम इसको सारे को अच्छी तरीके से रख देंगे ताकि इसका जो पानी है ना वो अच्छी तरीके से सोख हो जाए और हम दोनों तरफ से पलटते हुए इसको अच्छी तरीके से इसका पानी को हम सोख कर लेंगे। आप चाहे तो इस स्टेप को भी स्किप भी कर सकते हैं, आप सिर्फ छन्नी में भी छान के भी आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए ये पूरी अच्छी तरीके से सूख चुका है। अब यहाँ पे एक बॉल ले लेंगे और इसमें हम हाफ कप बेसन ले लेंगे। हमने यहाँ पे हाफ कप बेसन का इस्तेमाल किया है और वन थर्ड कप हमने यहाँ पे चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास चावल के आटे नहीं हैं तो आप उसकी जगह कॉर्नफ्लोर टू टेबल स्पून डाल सकते हैं। इसके बाद हम हल्दी powder half table spoon, salt taste के अकॉर्डिंग, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून और यहाँ पे हमने Red Chilli powder इस्तेमाल किया है हाफ टेबल स्पून और थोड़ा सा हमने Ajwain लिया है हाफ टेबल स्पून। हम इसको अच्छी तरीके से क्रश करके डालेंगे हाथों से ताकि अच्छा सा फ्लेवर आए। इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। दोस्तों आप नॉर्मल पानी इसमें डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें, एक साथ सारे पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे दो से तीन बार में पानी ऐड कर रहे हैं ताकि इसमें लम्स जो है ना वो ना बने और ये बहुत अच्छा सा एक यहाँ पे पेस्ट तैयार हो जाए। आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा सा एक घोल तैयार हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा हम फ्रेश कोरिएंडर ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं, पर ये बहुत अच्छा लगता है, इसमें बहुत फ्रेशनेस सा एक फ्लेवर आता है। आप इसको इसमें ज़रूर ऐड करें। ये पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। एक और ट्रिक है जो हम आपको बाद में बताएंगे। चलिए।
अब हम इसको छोड़ देते हैं रेस्ट पे, तब तक हम यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे तेल जो है वो गर्म हो चुका है। अब ट्रिक यही है दोस्तों कि इस बेसन में आपको टू टेबल स्पून या 1 table spoon आपका ज़्यादा या कम बेसन हो वही हिसाब से गरम तेल आपको इसमें डालना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। इससे जो पकौड़े हैं बहुत क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। आप एक बार इस तरीके से आजमा के देखें। अब इसमें हमें डिप करेंगे आलू को और डिप करने के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है। हमने हाई फ्लेम पे तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया था और मीडियम फ्लेम पे आप इसको हमें फ्राई कर लेना है। और फ्राई करने के बाद आप ऊपर से इस तरीके से तेल डालते रहें ताकि ये अच्छी तरीके से फूल सके, फूलने में मदद हो इसकी। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से ये फूल गए हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगते हैं। आप वन मिनट इस साइड और वन मिनट इस साइड आप इसको पका सकते हैं। इतने में आपके जो आलू है ना अंदर से बहुत अच्छी तरीके से पक जाएंगे, क्योंकि आलू के स्लाइसेस जो है वो पतले हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। गोल्डन कलर का एक लेयर देखिए आपको दिख रहा होगा, बस इसका मतलब ये है कि ये अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं। चलिए, ये fule fule क्रिस्पीनेस इसमें बहुत है दोस्तों, आप इसकी आवाज़ जो है ना वो सुन पाएंगे। जब हम इसको निकाल के जब प्लेटर में रखेंगे ना तो आप इसकी आवाज़ आप देखेंगे कि ये कितना क्रिस्पी बना है। चलिए हम इसको आपको निकाल के दिखाते हैं। ये देखिए इसकी आवाज़ आपने सुनी, कितनी अच्छी इसकी आवाज़ है। चलिए अब इसी तरीके से सारे पकौड़े को हमें निकाल लेना है। ये क्रिस्पी पकौड़े आप गर्मा गर्म सर्व करें ग्रीन चटनी के साथ या चाहे तो टमाटो सॉस के साथ। आप टी टाइम पे भी इसको आराम से सर्व कर सकते हैं। ये देखिए ऊपर से भी ये कितने क्रिस्पी हैं, हम आपको दिखा दे रहे हैं छुरी की मदद से। चलिए हम आपको तोड़ के भी दिखा देंगे दोस्तों। अगर रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझे फॉलो ज़रूर करें। बहुत ही कम टाइम में बनने वाला बहुत ही सिंपल और टेस्टी सा स्नैक्स आप ज़रूर ट्राई करें घर पे। और रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट में आप हमें ज़रूर बताएं कि रेसिपी आपको कैसी लगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.